सब क्लासिफकेशन सब क्लासिफकेशन किये जाने को मानेता परदान की गई है अब राज्य सरकारे अनु सूची जाती वैजन जाती की सूची के भीतर आरक्षन के लिए उपवर्गी करन अर्थात नई सूची बना सकेंगी जिससे फिर अने को समस्याएं उत्पन होगी पांच न्याए देशों की सविधानिक पीड दुवारा इवी चिनईया बनाव अंधर परदेश राज्ये में दिया गया था तो उसको पलट दिया है अनु सूची जातियों वै अनु सूची जन जातियों के भीतर उपवर्गी करन नहीं किया जा सकता है पहली अगस्ट दो हजार चोवीस के इस निड़ने के बाद जहां जो पार्टी सत्ता में होगी वै अपनी अपनी राजनिती के हिसाब से अदलती बदलती रहेगी राजे सरकारे अपनी अपनी बोट बैंक के लिए अपनी मन चाही जातियों को आरक्षन का अनुचित लाब देने का प्रयास करेंगी आज की प्रेस कॉन्फरेंस मान्य सुप्रीम कोड के साथ नियाए धेसों के सविधानिक पीड दुआरा अभी हाली में पहली अगस्त दो हजाट चोविस को देश में अनुचित जाती वे अनुचित जन जाती के आरक्षन के संधर्म में जो एक अती महत्रपूर निर्ने दिया गया है तो उसके समन्द में अपनी पाटी की पतिकिरिया जाहीर करने के लिए से बुलाई गई है जिसमें सब क्लासिफकेशन अर्थात सब क्लासिफकेशन किये जाने को मालेता परदान की गई है जिसको लेकर और भी बहुत सी बाते कही गई हैं उनसे हमारी पार्टी कताई भी सहमत नहीं है और इस समन्द में माल्य सुप्रीम कोड दुबारा दविंदर सिंग बना पंजाब राज्य मामले में पारी तिसादेश के अनुसार अब राज्य सरकारे अनुसूची जाती वे जन जाती की सूची के भीतर आरक्षन के लिए उपवर्गी करन अर्थात नई सूची बना सकेंगी जिससे फिर अनेकों समस्याएं उत्पन होगी और अम मान्य सुप्रीम कोड ने अपने पहली अगस्त दो हजार चोबीस के इस निर्णे से बीस वर्ष पूर्व दिया गया निर्णे जो सन दो हजार चार में पांच न्याय देशों की सविधानिक पीड दुवारा यी भी चिनयया बनाव अंद्रपरदेश राज्ये में दिया गया था तो उसको पलट दिया है जिसमें अनुसूची जातियों वे अनुसूची जन जातियों के भीतर किये जाने वाले वर्गी करन को मानिता देने से इंकार कर दिया गया था और ये भी कहा गया था कि अनुसूची जातियों वे अनुसूची जन जातियों के भीतर उपवर्गी करन नहीं किया जा सकता हैं क्योंकि वे एकी समरूप अथार समानवर्ग में आते हैं माने सुप्रिम कोट ने वर्ष 2004 के अपने निल्ने में ये भी कहा था चूंकि अनुसूची जातियों और अनुसूची जन जातियों के लोगों ने जो अत्यास चार सही हैं वे एक वर्ग और एक समूप के रूप में सही हैं तथा ये एक ब्राबर का वर्ग है जिसके भीतर कि मान्ये सुपरीम कोट ने अपने 2004 के निर्णे में ये भी कहा था कि अनुसूची जातियों और अनुसूची जन जातियों के भीतर किसी भी प्रकार का उपवर्गी करन भारते सविधान की मूल भावना के वितरीत होगा मान्य सुप्रीम कोट ने अपने वर्ष 2004 के इस निर्णे द्वारा समानता के अधिकार का उलंगन करने के कारण आंद्रपरदेश सरकार द्वारा पारित आंद्रपरदेश अनुसूचित जाती अधिनियम 2000 को भी रद कर दिया था अपने 2004 के निर्णे में मान्य सुप्रीम कोट ने ये भी माना था कि ये वर्गिकरन इन जातियों के भीतर अलग-अलग व्यवार करके समानता के अधिकार का उलंगन करेगा और अम मान्य सुप्रीम कोट के साथ जजों की पीट ने पहली अगस्त दो हजार चोविस के निड़ने से सन दो हजार चार के निड़ने को पलड दिया है जबकि इस निड़ने से अनेकों मतभेद उत्पन होंगे मान्य सुप्रीम कोट के पहली अगस्त दो हजार चोविस के इस निड़ने के बाद केंदर और राजे सरकारों के बीच भी मतभेद के स्तिती उत्पन होगे क्योंकि अभी तक केवल संसत के पास किसी भी संसत के पास किसी भी जाती को या जन जाती को अनुसूचित जाती में संबलित करने या बाहर करने की पावर है जिसे मानने राश्पती द्वारा अपने आदेशों द्वारा किर्यानवित किया जाता है और जिसे बदलने का किसी भी राजे सरकार को अधिकार नहीं है प्रन्तु अब पहली अगस्ट दो हजार चोवीस के इस निड़ने के बाद जहां जो पार्टी सत्ता में होगी वह अपनी अपनी राजनिती के हिसाब से अदलती बदलती रहेगे जिसके साथ साथ राजे सरकारे अपनी अपनी बोट बैंक के लिए अपनी मन चाही जातियों को आरक्षन का अनुचित लाब देने का प्रयास करेंगी इस परकार से इस आदेश से ऐसी अने को समस्याई उत्मन होगी जिसके कारण SCVST को मिल रहा आरक्षन ही समात्थ हो जाएगा इसी रूप में समाने वर को ही दे दिया जाएगा